नमस्कार ग्लिप्स जोटेन में आपका स्वागत है ट्रेक्टर एजन्सी संचालक ने अपने ही रिष्टेदारों के साथ करोडों का ठगी किया है ठगी के शिकार हुए लोगों के शिकायत पर पुलिस ने आरोपी और उसके एक अन्य सहियोगी को मामले में ग्रिफतार किया ह मामला सिटी कोत्वाली इलाके के गिधा गाओं का है जहां गाओं के ही नरेश उपाध्याय रतनेश पांडे अर्चित उपाध्याय सही दर्जन भर ठगी के शिकार हुए लोगों ने थाने पहुँचकर शिकायत किया कि गाओं के ही ट्रेक्टर एजन्सी संचालक नरेंद पांडेव एकन्य सहयोगी ने एजन्सी में पार्टनर्शिप का जहासा दे कर दर्जन भर लोगों के जमीन को धोके से बैंक में गिरवी रखकर उसके एवज में करोडो रुपय का लोन ले लिया वहीं कुछ दिनों बाद जब बैंक से लोन पटाने नोटिस जारी हुआ त पैसा दे दी एक कडोर रुपया इसको और देने के बाद ये पैसा हमारा नहीं पटाया और ये गायब हो गया और हम सुनने में आया है कि यह और जो खड़े हैं सभी का कडोरो रुपय का वो गबन किया है और बहुत सारे हैं कम से कम 20-25 आदमी जब ये सुनेंगे तो सब द मेरे को पैता नहीं था जब मैं वहां गया मेरे एकाउंट में पैसे जमा करना था पैसे जब जमा करना था तो मैं गया अपने अकाउंट का पैसा चेक करवाया मेरे एकाउंट में सिर्फ 500 रुपिस थी पान सुना पता नहीं था वो पहले बोल रहे थे कि नागपूर गए सीटी को त्वालिथान अप्रभारी आशी शरोरा ने बताया कि इस मामले में जाज के बाद नरेन पांडेव एक अन्यसायोगी को रायपूर से गिरिफतार किया गया वहीं आरोपियों के खिलाफ ठगी का मामला दर्ज कर लिया गया है पुलिस का कहना है कि आरोपियों द्वारा अभी तक दर्जन भर लोगों से करीब तीन करोड रुपे की ठगी किया जा चुका है ये जॉन डियर ट्रेक्टर की एजनसी लेने को नाम से ये परिवारी लोग है इनका अपस में कुछ लेंदेन को लेगर की बात आई थी किसी और के खाते से पैसे निकलवा गर के करोड़ों की हेरा फेरी हुई है इसमें प्रार्थी प्रदी पांडे के नाम ने एक आवधन पत्र दिया था जिसे जांच पर से इसमें अपरात करमांग 499.18.424 के तहत अपरात कायम किया गया है इसमें आरोपी नरेन पांडे जो कि उनके ही परिवार का कोई कजन ब्रदर है वो और एक लोकेन चंद्राकर इनको राइपूर से गिरिफ्टार करके ले के आए